हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं आरके सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे engineering mechanics चैप्टर चल रहा था Simple lifting machine. एंड दोस्तों इस चैप्टर से ऑलरेडी पांच लेक्चर हो चुके हैं। उन पांचों लेक्चर में हम लोगों ने मशीन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स को सीख लिए हैं। अगर आपने उन पांचों लेक्चर को नहीं देखे हैं तो सबसे पहले तो आप लोग उन पांचों लेक्चर को देख लीजिए एंड उसमें जितने भी कंसेप्ट सीखे हैं उन सभी को आप लोग क्लियर कर लीजिए। देन उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा तो चीज़ों को समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगा। ओके, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा engineering mechanics प्लेलिस्ट का लिंक। उस लिंक पे क्लिक करते ही डायरेक्ट चले जाएंगे प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट में आपको सारे क्लासेस जो है अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से आप कोई भी क्लास जो है देख सकते हैं। तो आप लोग बिल्कुल देख लीजिएगा उन पांचों क्लासेस को बिल्कुल बारीकी से। तो चलो आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारे सिलेबस में जितने भी मशीन दिए गए हैं जिसके बारे में हमें पढ़ना है, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करना है, पहले उन सभी मशीन का लिस्ट देख लेते हैं कि हमें क्या-क्या मशीन जो है पढ़ना है। मशीन्स फर्स्ट हम लोग पढ़ेंगे व्हील एंड एक्सेल के बारे में, व्हील एंड एक्सेल, ठीक है। उसके बाद हम लोग सीखेंगे व्हील एंड एक्सेल का modified version, that is differential wheel and axle. Okay, तीसरा हम लोग पढ़ने वाले हैं आपका वर्म एंड वर्म व्हील के बारे में। ओके, ये हमारा तीसरा मशीन हो गया जो कि हमें पढ़ना है। चौथे नंबर पे आता है सिंगल परचेस विंच क्रैब, ठीक है, या फिर क्रैब विंच भी आप लोग इसको लिख सकते हैं। पांचवा हो गया डबल परचेस विंच, अच्छा ये विंच क्रैब होगा, W I N C H winch crab. Okay, ये पांचवा हो गया। देन उसके बाद हमें छठा पढ़ना है सिंपल स्क्रू जैक के बारे में, सिंपल स्क्रू जैक। ओके, जिसके सहारे हम लोग कार को उठाते हैं टायर चेंज करने के लिए। ओके, चलो अब, अब क्या है, सातवें नंबर पे हमें पढ़ना है आपका पुलिस के बारे में। पुलिस, ठीक है, पुलिस सिस्टम आपका तीन तरह के सिस्टम आते हैं, first, second and third system.
आठवें नंबर पे है आपका गियर्ड पुली। ओके, नौवें नंबर पे आता है क्या, नौवें नंबर पे हम हमारा western differential pulley block, western differential pulley block, ठीक है। तो this are the machine जो कि हमारे सिलेबस में है एंड इन सभी को जो है हमें पढ़ना है। तो देखो एक एक क्लास में हम लोग एक एक मशीन को डिस्कस करेंगे तो फिर हमारा नौ क्लासेस जो है इस चैप्टर से आने वाले हैं, ठीक है। नौ क्लासेस में हम लोग इस चैप्टर को जो है कंप्लीट करेंगे। आज कितना है, आज दो तारीख है, तो फिर दो से अगर स्टार्ट होगा तो ग्यारह में जाके ख़त्म हो जाएगा ये पूरा सिलेबस, ठीक है। उसके बाद और हमारे पास चार दिन रहेगा, तो चार दिन में हम लोग डायनामिक्स को ख़त्म करेंगे। डायनामिक्स में तीन चैप्टर है, तीन चैप्टर को चार दिन में ही हम लोग जो है ख़त्म कर देंगे। ओके, पंद्रह तारीख के बाद सोलह तारीख से engineering mechanics में एमसीक्यूज़ जो है सॉल्व करना स्टार्ट कर देंगे। ओके, चलो तो क्लास को और ज़्यादा डिले नहीं करेंगे, बस स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का पहला machine that is wheel and axle, ठीक है, व्हील एंड एक्सेल। अब ये व्हील एंड एक्सेल होता क्या है, इसके बारे में मैंने आप लोगों को थोड़ा सा बताया था। जो गांव में जो कुएं से पानी निकालते हैं, ठीक है, तो कुएं से पानी निकालने के लिए एक सिस्टम का यूज़ किया जाता है जहाँ पे रस्सी के सहारे जो है एक पहिए को घुमाया जाता है एंड वहाँ से जो है हम लोग दूसरे रस्से के सहारे कुएं से पानी निकालते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह का सिस्टम होता था। जैसे कि देखो ये कुएं के दो साइड में दो ऐसे पिलर रखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे कुछ इस तरह का सिस्टम होता था, ठीक है, एक बड़ा सा एक छोटा सा ऐसा सिस्टम होता था, ठीक है। इसमें रस्सी लपेटा होता था जो कि डायरेक्ट कुएं में चला जाता। कुएं में क्या रहता है, इस रस्सी के साथ, इस रस्सी के साथ एक बाल्टी रहता इधर, ठीक है। एंड यहाँ पे जो रस्सी होता था इसको हम लोग ऐसे खींचते थे, इसको खींचेंगे तो ये ऊपर उठेगा, इसको अगर छोड़ेंगे तो ये नीचे उतरेगा, ठीक है। तो ये जो सिस्टम होता है इसको हम लोग कहते हैं व्हील एंड एक्सेल। अब इसमें से व्हील कौन सा है, जिसका डायमीटर ज़्यादा है उसको हम लोग व्हील कहते हैं, एंड जिसका डायमीटर कम है, ये वाला पार्ट देखिए, ये वाला पार्ट आपका है एक्सेल। ओके, एंड इसमें जो रस्सी यूज़ किया जाता है, दो अलग अलग रस्सी होते हैं यहाँ पे। एक रस्सी को आपका अगर खींचेंगे तो दूसरा रस्सी आपका उठेगा, मतलब दोनों को अपोजिट डायरेक्शन पे हमें यहाँ पे लपेटना होता है। इसको खोलेंगे तो ये आपका क्या होगा, ये राउंड होता जाएगा। ओके, एक खुलेगा तो एक जुड़ेगा।
चलो तो अभी क्या करते हैं, अभी हम लोग इस मशीन के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन जो है लिख लेते हैं, देन उसके बाद इसका डायग्राम ड्रॉ करेंगे एंड इसका जितने भी फॉर्मूला है उसको हम लोग समझेंगे। ओके, चलो तो थोड़ी बातें जो है इससे हम लोग लिख लेते हैं। थोड़ी बातें क्या क्या है। A simple wheel and axle, a simple wheel and axle has, has a wheel of larger diameter and a axle and a axle of smaller diameter। ठीक है, ये बात हम लोग जानते हैं। व्हील का जो डायमीटर होगा वो ज़्यादा होगा एंड एक्सेल का जो डायमीटर है वो आपका कम होगा। Both are keyed in a single spindle. अब ये स्पिंडल क्या है, इसको हम लोग सेप्ट भी कहते हैं। ठीक है, जिसके साथ इन दोनों को जोड़ा जाएगा, दोनों को एक ही साथ जोड़ा जाता है ताकि दोनों एक साथ ही घूमे। ठीक है, okay. A string, a string on the wheel is wound round where we apply effort. ठीक है, तो व्हील में जो रस्सी को लपेटा जाता है उस पे हम लोग क्या करते हैं, एफर्ट अप्लाई करते हैं। And the another, another string is wound, अच्छा ये wound spelling W O U N D wound round, string is wound round on axle which will carry the load, carry the load. ठीक है, तो एक्सेल में जो स्ट्रिंग को हम लोग लपेटते हैं वो लोड को कैरी करता है एंड व्हील में जो रस्सी को हम लोग लपेटते हैं उसमें एफर्ट अप्लाई करते हैं। Both, both the string is wound round in opposite direction. ठीक है, दोनों को अलग-अलग दिशा में जो है लपेटा जाता है।
For one rotation of wheel there is one rotation on axle. Okay, तो ये कुछ बातें हैं जो कि आपको लिख लेना है अपने नोट पे। अगर आप लोग नोट बना रहे हैं तो फिर बिल्कुल डेफिनेटली इन सभी बातों को जो है लिख लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग अभी डायग्राम पे कि ये जो मशीन है इसका डायग्राम कैसा होता है। चलो इसको लिख लिए हैं तो आगे बढ़ते हैं, अभी डायग्राम देख लेते हैं इसका। ठीक है, इसका डायग्राम आप लोगों को पता होगा क्योंकि आप लोग प्रैक्टिकल पे इसका एग्जाम्पल देख लिए हैं। ठीक है, तो इसका डायग्राम भी आप लोगों को पता होगा कि कैसा इसका डायग्राम होगा। तो फिर भी मैं इस डायग्राम को ड्रॉ कर लेता हूँ एंड आप भी अपने नोट पे इस डायग्राम को जो है ड्रॉ करके रखिए। जितने भी पॉइंट मैं लिखाऊंगा सारे पॉइंट को आप लोग लिखते जाइए। चलो तो फिर सबसे पहले तो हमें क्या करना है, एक शैफ्ट लेना है। ओके, सबसे पहले हमें क्या करना है, एक शैफ्ट लेना है। ये मैंने क्या लिया, एक शैफ्ट लिया। ठीक है, बिल्कुल इसको सीधा रखना है, ये शैफ्ट जो है ये बिल्कुल सीधा रहेगा। ओके, ये थोड़ा सा पतला हो गया इधर। अच्छा, ये हमारा शैफ्ट हो गया। इधर से इसको, इधर से इसको मैंने कर दिया। ओके, ये हमारा शैफ्ट हो गया जो कि घूमेगा। अब इसमें हम लोग क्या सेट करेंगे, एक व्हील सेट करेंगे। ओके, व्हील जो है कुछ ऐसा रहेगा हमारा। चलो इस व्हील को जो है हम लोग सेट कर देते हैं। ओके, तो ये हमारा व्हील सेट हो गया। तो इस शैफ्ट का जो लाइन है इधर, इसको हटा देते हैं क्योंकि ये इसके साथ जो है जुड़ चुका है। एंड इसी के साथ हम लोग इधर जो है एक एक्सेल जुड़ेंगे और सब like this is our axle. ठीक है, तो ये व्हील हो गया and this is our axle. अब ये शैफ्ट के साथ जो है जुड़ चुका है। अब ये शैफ्ट घूमेगा तो ये पूरा सिस्टम जो है हमारा घूमेगा। इसमें कौन व्हील है बोलो, जिसका डायमीटर लार्ज है। This is our wheel, this is our wheel. ठीक है, एंड इसको हम लोग कहते हैं एक्सेल। ओके, एंड इसको जो है इसको हम लोग स्पिंडल कहते हैं, स्पिंडल या फिर शैफ्ट।
ओके, तो अभी जो है ये हमारा घूमेगा, इसलिए हम लोग इसको इजी करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जो है बॉल बियरिंग सेट कर देंगे। बॉल बियरिंग सेट जो है इधर कर देंगे, बॉल बियरिंग सेट हो जाएगा तो ये हमारा इजीली जो है घूम सकता है। ठीक है, काम को और भी आसान करने के लिए, एनर्जी को थोड़ा सा बचाने के लिए, ओके, फ्रिक्शन को हम लोग यहाँ से हटा देंगे बॉल बियरिंग के माध्यम से। तो अब ये जो है फ्रीली हमारा घूम सकेगा क्योंकि हम लोगों ने दोनों साइड जो है बॉल बियरिंग सिस्टम लगा दिए हैं, बिल्कुल बिंदास घूमेगा ये। अब बारी आया कि इसमें हमें रस्सी जो है लपेटना होगा। ओके, चलो तो मान लेता हूँ, मान लेता हूँ कि इसमें हम लोगों ने रस्सी को जो है कुछ इस तरह से लपेटे हैं। ठीक है, रस्सी को जो है कुछ इस तरह से लपेटे हैं हम लोगों ने। ओके, चलो ये इधर देता हूँ इधर, दैट इज़ आवर पी। चलो ये ज़्यादा टेढ़ा हो गया यार, इसको सीधा कर देते हैं, इसको बाहर नहीं निकालेंगे, इसको कुछ इस तरह से रखेंगे, बिल्कुल ऐसे रखेंगे, इसको ऐसे रखेंगे, इधर इधर से निकालेंगे। दिस इज़ पी. यहाँ पे क्या हम लोग अप्लाई करेंगे बोलो, एफोर्ट अप्लाई करेंगे। ठीक है, एंड रस्सी को, रस्सी ताकि ये आउट ना जाए तो यहाँ पे आपका ऐसे कुछ थोड़ा सा काट के रखा जाता है। ठीक है, ताकि रस्सी जो है वो बाहर की तरफ ना चला जाए, तो इसके लिए थोड़ा सा इसको काट के रखा जाता है। ओके, ये तो हमारा हो गया। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग और एक, और एक रस्सी को जो है लपेटेंगे, लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन पे। ठीक है, लेकिन हम लोग इसको ऑपोजिट डायरेक्शन पे जो है लपेटेंगे। ये हमारा रस्सी हो गया, दिस इज आवर रस्सी, इसको हम लोगों ने लपेटा है। एंड दूसरा रस्सी जो है इधर से गया एंड इधर से वो निकलेगा। एंड यहाँ पे हम लोग लगाते हैं लोड डब्ल्यू। ठीक है, यहाँ पे हम लोग क्या लगाते हैं, लोड लगाते हैं। तो देखो अब यहाँ पे आप इमेजिन कीजिए, थोड़ा सा सोचिए कि अगर इसको हम लोग खींचेंगे तो ये किस तरफ घूमेगा, ऐसे घूमेगा। तो ये रस्सी क्या होगा, ये रस्सी, ये रस्सी जो है ये ऊपर उठेगा, इसको नीचे उतारेंगे तो ये ऊपर उठेगा। एंड इसको अगर हम लोग छोड़ देंगे, ठीक है, धीरे धीरे इसको छोड़ेंगे तो ये आपका इस तरह से घूमेगा, इस तरह से घूमेगा एंड ये आपका खुलता रहेगा एंड ये नीचे की तरफ जाता रहेगा। यही होता है वर्किंग फंक्शन। ठीक है, एक को खींचेंगे तो दूसरा उठेगा, इसको छोड़ेंगे तो ये उतरेगा एंड इसी के सहारे हम लोग पानी को जो है निकाल लेते हैं। ठीक है, चलो तो ये हमारा हो गया क्या, this is our effort, effort and this is our load. ठीक है, सभी बातें जो है मैंने बता दिए हैं। एंड ये क्या है, ये रेड कलर पे क्या है, दिस इज स्ट्रिंग, रस्सी जो भी आप कह लीजिए। ओके, इसको मैं बता देता हूँ ball bearing system, system, ठीक है। सारी बातें जो है मैंने यहाँ पे बता दिए हैं। अब चले जाते हैं हम लोग कहाँ पे, अब चले जाते हैं इसके फॉर्मूला पे। तो देखो यहाँ पे एक्सेल का डायमीटर को मान लेते हैं, diameter, this diameter is, uh, this diameter is क्या है, this diameter is small D, ठीक है। एक्सेल का डायमीटर क्या है, स्मॉल डी, एंड इसका डायमीटर हम लोग मान लेते हैं दिस डायमीटर इज डी। किसका डायमीटर है, D. D is the diameter of wheel and small D is the diameter of axle, ठीक है। चलो तो देखो, अ, D is the diameter of wheel, okay, and D is the diameter of axle. तो यहाँ पे देखो on one rotation, on one rotation string of wheel, of string of wheel covers, कितना कवर करेगा? देखो अगर हम लोग व्हील को एक रोटेट करते हैं, एक पूरा जो है रोटेशन देते हैं, ठीक है, पूरा एक बार घुमाते हैं, तो उससे रस्सी कितना इसमें घुसेगा बोलो, इसका जो है आपका सर्कमफेरेंस जो होता है, ठीक है। देखो ये हमारा व्हील हो गया, व्हील को हम लोग बिल्कुल फ्रंट से देखते हैं अभी, ठीक है, ये व्हील, तो इस पॉइंट को मानते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को ऐसे घुमा के अगर हम लोग यहाँ तक लाएंगे तो कितना डिस्टेंस कवर होगा बोलो, इस पॉइंट से कितना डिस्टेंस कवर होगा, जितना डिस्टेंस कवर होगा उतना ही रस्सी यहाँ पे जाएगा, ठीक है। तो ये डिस्टेंस होगा, अगर इसका डायमीटर डी है देन इस पूरा डिस्टेंस को हम लोग कहेंगे क्या बोलो, टू पाई आर होता है, तो ये हो जाएगा हमारा पाई डी, पाई डी, ओके। वैसे ही अगर इसकी बात करें, इसकी बात करें क्या होगा ये pi D, and on one rotation, one rotation string of axle covers pi small D. बात समझ में आया कि अगर हम लोग व्हील को एक बार घुमाएंगे तो कितना रस्सी अंदर जाएगा या फिर बाहर जाएगा, एक बार घुमाने से वो जाएगा पाई डी, ठीक है। डी इसका अगर डायमीटर है तो पाई डी का वैल्यू जितना रहेगा उतना ही रस्सी इसमें लपेटा जाएगा या फिर खुलेगा, ओके। वैसे ही अगर एक रोटेशन हम लोग इसको देते हैं, एक्सेल को देते हैं, तो उसमें कितना रस्सी खुलेगा या फिर उठेगा बोलो, वो पाई डी हुआ, स्मॉल पाई डी, ठीक है। This is small pi D and ये कैपिटल पाई डी। चलो यहाँ से हम लोग जो है निकाल सकते हैं velocity ratio of wheel and axle. Velocity ratio क्या होता है बोलो, वेलोसिटी रेशियो में आप, मैंने आप लोगों को सिखाया था, velocity ratio is the Distance moved by the effort to the distance move by the load. तो ऑन वन रोटेशन, एक रोटेशन पे एफर्ट कितना मूव कर रहा है बोलो, एक रोटेशन पे एफर्ट कितना मूव कर रहा है, पाई कैपिटल डी, ठीक है, यही तो एफर्ट है ना, पाई कैपिटल डी। तो वेलोसिटी रेशियो निकालते हैं, velocity ratio, ratio of wheel and axle, तो ये होगा V R is equal to distance covered by, covered by effort and नीचे होगा distance covered by load. Okay, तो हम लोगों ने क्या निकाले अभी अभी, डिस्टेंस कवर्ड बाय एफर्ट बोले तो ये स्ट्रिंग के द्वारा कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया जाएगा एक रोटेशन पे, that is pi D, and नीचे होगा आपका पाई स्मॉल डी, तो ये हो जाएगा हमारा D by D. This is the velocity ratio, this is the velocity ratio. Okay, ठीक है। एंड ये तो आपका जब इस स्ट्रिंग का जो थिकनेस है वो अगर पतला है तो फिर इसी फॉर्मूला को हम लोग लगाएंगे we are के लिए। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा मोटा रस्सी दिया गया है तो उसके डायमीटर को आप लोग, उसके थिकनेस को आप लोग नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। देखो ये जो रस्सी है ये अगर पतला होगा तो इसके थिकनेस को हम लोग जो है नेग्लेक्ट कर देते हैं, लेकिन वहीं पे अगर मोटा रस्सी यूज़ किया जाए तो उसके जो थिकनेस है उसको हम लोग नेग्लेक्ट नहीं करते हैं। तो इन that case क्या होगा, we are जो हो जाएगा वो और कुछ नहीं होगा, डी के साथ आप लोग T one and small D के साथ टी टू ऐड कर लीजिएगा, ठीक है, टी टू ऐड कर लीजिएगा। अब ये टी वन क्या है, टी वन क्या है, T one is the thickness, thickness of string on wheel, ठीक है, ओके। एंड टी टू क्या है, T two is thickness of string on axle, ठीक है। तो एक्सेल पे जो रस्सी रहेगा उसका थिकनेस अगर ज़्यादा है तो फिर वहाँ पे टी टू हम लोग लिखेंगे, एंड यहाँ पे जो रस्सी यूज़ किया जाएगा मोटा रस्सी तो उसका थिकनेस टी वन कुछ इस तरह से लिखेंगे। ओके, तो वेलोसिटी रेशियो हमारा फॉर्मूला ये बन जाएगा। तो दोनों फॉर्मूला सेम है, सिर्फ आपको याद रखना है अगर रस्सी का डायमीटर नेग्लिजिबल है तो फिर ये वाला फॉर्मूला, अगर रस्सी का जो डायमीटर है वो क्वेश्चन पे आपको दिया गया है तो फिर आपको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। चलो वेलोसिटी रेशियो हम लोगों ने निकाल लिए हैं, अब हम लोग निकाल लेते हैं मैकेनिकल एडवांटेज। तो मैकेनिकल एडवांटेज बोले तो क्या होता है, mechanical advantage is the ratio between what and what. किसके किसके बीच में मैकेनिकल एडवांटेज का रेशियो होता है बोलो। मैकेनिकल एडवांटेज मैंने आप लोगों को पढ़ाया था मैकेनिकल एडवांटेज, आप सभी लोग जानते होंगे, जो भी मेरे प्रीवियस क्लासेस देखे होंगे आप सभी लोगों को पता होगा। चलो मैं तब तक लिख लूँ, आप खुद से जो है अपने नोट पे लिख लीजिए फटाफट से कि मैकेनिकल एडवांटेज का फॉर्मूला क्या है एंड इस केस में मैकेनिकल एडवांटेज क्या होगा। तो mechanical advantage, mechanical advantage, mechanical advantage M A is equal to यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, लोड बाई एफोर्ट। ठीक है, इतना आप लोग जानते होंगे। लोड इधर कितना लगाए हैं हम लोगों ने, डब्लू लगाए हैं एंड पी लगाए हैं एफोर्ट। ठीक है, तो this is the mechanical advantage of this machine. ठीक है, तो ये होता है मैकेनिकल एडवांटेज। ओके, एंड यहाँ से अगर हम लोग एफिशिएंसी निकालेंगे एंड एफिशिएंसी, एफिशिएंसी निकालो इसका। एफिशिएंसी का सिंपल सा फॉर्मूला क्या था दोस्तों, एफिशिएंसी का सिंपल सा फॉर्मूला क्या था बोलो, M A by V R. ठीक है, M A by V R, M A by V R, या फिर हम लोग कह सकते हैं आउटपुट बाई इनपुट। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग आउटपुट बाई इनपुट निकालते हैं, output by input of the machine. तो आउटपुट क्या होगा दोस्तों, आउटपुट क्या होगा बोलो, आउटपुट आपका होगा क्या, load into distance moved by load, तो वो क्या था, पाई स्मॉल डी था। ठीक है, एंड इनपुट क्या होगा, effort into distance moved by effort, वो होगा पाई कैपिटल डी। तो पाई पाई कट जाएगा, तो क्या रहेगा हमारा W by P into D by D. And इसी को हम लोग थोड़ा सा अरेंज करके क्या लिख सकते हैं, डब्लू बाई पी एंड नीचे हम लोग डी बाई डी लिख सकते हैं। तो डब्लू बाई पी क्या है, mechanical advantage, mechanical advantage, and D by D क्या है, capital D by small D, that is V R. Okay, तो एफिशिएंसी यहाँ पे क्या होगा, मैकेनिकल एडवांटेज जो भी निकलेगा उसको हम लोग वी आर से डिवाइड कर देंगे तो हमें हमें मिल जाएगा एफिशिएंसी ऑफ that machine. ठीक है, चलो तो अब दूसरा केस ये भी हो सकता है दोस्तों कि इसी मशीन को थोड़ा सा मॉडिफाई किया जा सकता है कि मैंने ये व्हील को हटा दिया, व्हील के बदले में मैंने हैंडल लगा दिया। ठीक है, व्हील के बदले में मैंने क्या लगा दिया, हैंडल से अभी घुमाऊंगा मैं, पानी को उठाऊंगा, तो फिर उस केस में क्या होगा, उस केस में भी देख लेते हैं। चलो वो वेरिएशन भी हम लोग देख लेते हैं। चलो इसको मैं इरेज कर देता हूँ, इतना आप लोगों ने समझ लिए हैं, सारे फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। सिर्फ आपको अब न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जो है सॉल्व करना है, जो कि मैं इस केस को समझाने के बाद ही आपको कराऊंगा। ठीक है, तो आप लोग अगर कैलकुलेटर लेके नहीं बैठा हैं तो फिर कैलकुलेटर फटाफट से अपने नज़दीक रखिए। ओके, चलो तो मैंने इस केस को थोड़ा सा जो है मॉडिफाई कर दिया। अभी हमें व्हील पसंद नहीं है, हमें रस्सी खींचना अच्छा नहीं लगता है, तो फिर क्या करेंगे, रस्सी को हटा के हम लोग लगा देंगे अब एक हैंडल। हैंडल को किधर लगाते हैं, साइड में किसी जगह पे हम लोग लगाएंगे हैंडल को। ओके चलो, तो इसको पूरा मैं कंप्लीट कर देता हूँ ऐसे करके, एंड ये हो गया हमारा। अब देखो सिर्फ इस शाफ्ट में क्या है, only the axle is there, ठीक है, सिर्फ यहाँ पे एक्सेल है। तो इस डंडे को जो है, इस डंडे को थोड़ा सा लार्ज करके मैं यहाँ पे एक हैंडल बना देता हूँ। This is our handle, जैसे कि हम लोग जनरेटर चालू करते हैं, ठीक है, ये हैंडल ऐसा रहेगा, इसको ऐसे हम लोग घुमाएंगे एंड ये पानी जो है ऊपर उठेगा नीचे गिरेगा, इसको जैसे जैसे घुमाएंगे वो होगा। तो हैंडल का लेंथ अगर आपको दिया जाए, देखो हैंडल का लेंथ हम लोग कैसे मेजर करते हैं, बिल्कुल सेंटर, सेंटर लाइन बराबर, सेंटर लाइन से इस पॉइंट तक इसका सेंटर, ठीक है, जो हम लोग यहाँ पे पकड़ेंगे उसका सेंटर। तो this length is known as the length of handle, ठीक है। ये अगर इसका वैल्यू एल है तो फिर for that case velocity ratio क्या होगा, for that case velocity ratio क्या होगा दोस्तों, velocity ratio for that case two L, ठीक है, टू एल बाई नीचे क्या रहेगा आपका, two L by D, and रस्सी का अगर आपको थिकनेस दिया गया है तो प्लस टी टू, ठीक है, प्लस टी टू, अदरवाइज सिर्फ आप लोग क्या करेगा टू एल बाई डी लिख सकते हैं, ठीक है। अगर रस्सी का थिकनेस आपको नहीं दिया जाएगा तो फिर आप लोग सिर्फ टू एल बाई डी लिखिएगा, अगर रस्सी का थिकनेस दिया जाएगा तो डी एल प्लस थिकनेस, रस्सी का थिकनेस, ठीक है। This is the velocity ratio, velocity ratio का फॉर्मूला इस केस के लिए, ठीक है। एंड मैकेनिकल एडवांटेज के लिए वही रहेगा, लोड बाई एफर्ट, कितना लोड लिफ्ट करा रहे हैं आप लोग, कितना एफर्ट देना हो रहा है, ठीक है। ओके चलो, तो ये केस आप लोग फटाफट से लिख लीजिए। देन हम लोग जो है आगे अभी बढ़ते हैं कैलकुलेशन मतलब न्यूमेरिकल प्रॉब्लम की तरफ, ठीक है। चलो अपना पेन एंड कॉपी निकालो फटाफट से, क्वेश्चन जो मैं यहाँ पे लिखाऊंगा वो क्वेश्चन आप लोग लिखेंगे, खुद से थोड़ा सा ट्राई करिए, बाद में मैं आप लोगों को बताता हूँ। क्वेश्चन लिख लेने के बाद आप लोग वीडियो को पॉज कर दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन लिखने के बाद वीडियो को जो है पॉज कर दीजिएगा, खुद से थोड़ा सा ट्राई कीजिए, फाइव मिनट जो है ट्राई कीजिए, अगर नहीं आता है तो फिर सोल्यूशन देखिए, फिर उसके बाद वीडियो को प्ले करके सोल्यूशन देख लीजिएगा, ओके, ठीक है। एंड इस तरह के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आप लोग थोड़ा सा जो है अपने आप ट्राई करने की कोशिश कीजिएगा। Okay, so first question is a simple wheel and axle of diameter. Question number 1, a simple Wheel and axle of diameter, diameter 330 mm, ठीक है, 300 mm and 30 mm, 30 mm respectively, respectively, ठीक है। तो व्हील का डायमीटर क्या है, 300 mm, ठीक है, एंड, एंड आपका एक्सेल का डायमीटर क्या है, 30 mm। एंड बताया गया है what is the efficiency of the machine if it can lift a load of 900 newton by an effort of 100 newton. What is the, what is the efficiency of the machine, of the machine, efficiency of the machine if, uh, it can, it can lift a load of, it can lift a load of 900 Newton by an effort of 100 Newton, ठीक है। बात समझ में आया क्या कहा गया है? कहा गया है कि एक सिंपल व्हील एंड एक्सेल है जिसमें कि व्हील का डायमीटर है 300 मिलीमीटर एंड एक्सेल का डायमीटर है तीस मी-, 30 मिलीमीटर, ठीक है, 30 मिलीमीटर। तो इसका एफिशिएंसी निकालने के लिए बोला गया है, एक कंडीशन दिया गया है कि इसमें से 900 न्यूटन, 900 न्यूटन लोड को लिफ्ट कराने के लिए कितना एफोर्ट देना हो रहा है, ओनली 100 न्यूटन, ठीक है। तो आपको सिर्फ यहाँ से एफिशिएंसी निकालना है। एफिशिएंसी बोले तो ये वाला निकालना है आपको, what is the efficiency of that machine. तो वीडियो को फटाफट से आप लोग पॉज कर दीजिए, खुद से थोड़ा सा ट्राई कीजिए, ओके। चलो, तो जिन जिन लोगों को आंसर मिल गया है तो कृपया आंसर को मिला लीजिए पहले, ठीक है। एंड जो लोग नहीं कर पाए हैं तो यहाँ पे सोल्यूशन देखिए, ठीक है। सभी लोग जो है सोल्यूशन को देखिए, सोल्यूशन कैसे हो रहा है सोल्यूशन। तो हमें क्या-क्या पता है, व्हाट आर गिवन, ठीक है, क्या-क्या चीज़ दिया गया है। सबसे पहला तो कैपिटल डी, कैपिटल डी क्या था, कैपिटल डी यहाँ पे लिख लीजिएगा डायमीटर ऑफ व्हील, ठीक है, is equal to thirty M M, ठीक है। And small D diameter Diameter of axle is equal to 30 mm। Okay, ठीक है, ये दोनों चीज़ हमें पता है। देन उसके बाद पी एफोर्ट, एफोर्ट कितना है 100 newton and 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 W is equal to load जो है 900 न्यूटन। ओके, ये चारों चीज़ जो है हमें दिया गया है। तो यहाँ से हम लोग क्या-क्या निकालेंगे, हम लोग निकालेंगे मैकेनिकल एडवांटेज। मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है, W बाई P। तो W बाई P क्या होगा, W is equal to 900 and P is equal to होगा 100, that is 9। M A क्या है 9। And velocity ratio, velocity ratio क्या जानते हैं हम लोग, D by D, distance move by effort, distance move by load. Okay, तो यहाँ पे D क्या है 300 एंड ये होगा 30, तो दिस इज 10, ठीक है, दिस इज क्या 10। तो what is the efficiency, efficiency क्या होगा बोलो। एफिशिएंसी बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत ही सिंपल। एफिशिएंसी होगा M A by V R, ठीक है, M A by V R. M A क्या है यहाँ पे हम लोग क्या निकाले हैं, M A is 9 and V R is 10, so our efficiency is 0.9, 0.9। And इसको अगर आप लोग परसेंटेज में करेंगे तो डेफिनेटली वो 90% जो है आएगा, ठीक है, 90% जो है ये एफिशिएंसी रहेगा, ठीक है दोस्तों। चलो, तो this is our first question जो कि सिर्फ 2 मार्क के लिए था, 2 मार्क इसमें था आपका, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। आगे बढ़ेंगे हम लोग दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन भी आप लोग वैसे ही ट्राई कीजिएगा जैसे कि पहले को ट्राई किए थे। पहले को क्वेश्चन देख लेने के बाद, क्वेश्चन को पूरा लिख लेने के बाद आप लोग जो है खुद से ट्राई कीजिए फटाफट से। क्वेश्चन को मैं पहले लिखा देता हूँ। चलो ये हमारा इरेज हो गया, तो दूसरा क्वेश्चन लिख लेते हैं फटाफट से। Question number 2, question number 2 कहा गया है in a simple wheel and axle, in a simple, in a simple wheel and axle, wheel and axle a load of 25 newton is raised, a Load of 25 newton is raised, is raised by an effort, by an effort of, by an effort of 5 newton, 5 newton of at an efficiency of 80%, at an efficiency of 80%. Then उसके बाद कहा गया है if the diameter of wheel is 375, if the diameter of wheel is 375 millimeters, then what is the diameter of the axle? Then what is the diameter of the axle? ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक्सेल की डायमीटर निकालने के लिए बोला गया है। बहुत ही सिंपल, ये भी बहुत ही सिंपल है, 2 या फिर 3 मार्क के लिए पूछा जा, जाएगा इस तरह के सवाल। In a simple wheel and axle, a load of 25 Newton is raised by an effort of 5 Newton at an efficiency of 80%. If the diameter of wheel is 375, 375 millimeters, then what is the diameter of the axle? चलो फटाफट से इसको ट्राई कर लो। ओके, चलो तो अभी सॉल्यूशन करते हैं इसका। सॉल्यूशन तो क्या-क्या दिया गया है उसको देख लेते हैं। गिवन क्या-क्या है आपका, लोड है, लोड है कितना 25 न्यूटन, एफोर्ट कितना है 5 newton, and diameter of wheel कितना है 375 एम एम, एंड स्मॉल डायमीटर क्या है, एक्सेल का डायमीटर नहीं पता हमें। एंड एक और चीज़ दिया गया दैट इज एफिशिएंसी 80%, बोले तो क्या 0.8, ठीक है, एफिशिएंसी क्या है 0.8। ओके चलो, तो इन सभी चीज़ों को दिया गया है, हमें सारे फॉर्मूला पता है, सिर्फ यहाँ से डी का वैल्यू निकालना है। तो हम लोग जानते हैं, अ, क्या जानते हैं हम लोग, efficiency is equal to M A by V R, ठीक है, ये तो हम लोग जानते हैं, efficiency is equal to M A by V R. यहाँ पे इसको ब्रेक कर देते हैं, एफिशिएंसी इज इक्वल टू क्या होगा, एम ए बोले तो क्या W by P, and V R velocity ratio बोले तो क्या capital D by small D, capital D by small D. Okay, इसको और भी ब्रेक करते हैं, डब्ल्यू बाई पी आ जाएगा एंड डी बाई डी आ जाएगा। ओके, तो हमें क्या निकालना है, इस डी का वैल्यू निकालना है। बाकी सारी चीज़ों को एक तरफ ले आइए, डी को एक तरफ छोड़ दीजिए। तो क्या होगा देखो, इन ये दोनों इसके साथ मल्टीप्लाई होगा एंड ये आपका ऊपर रहेगा, तो efficiency into P into D and नीचे रहेगा ओनली लोड। तो एफिशिएंसी है 0.8, पी है आपका 5 एंड डी है 375 एंड लोड कितना है 25।
ओके, तो कैलकुलेट कीजिए फटाफट से, इसको कैलकुलेट कर देंगे आप लोग आई थिंक। चलो मैं भी कैलकुलेटर कर लेता हूँ। अभी ऐसे ही मैं इसको कर सकता था क्योंकि 25 से जो है इसको डिवाइड किया जा सकता है, ठीक है। सो 0.8 इंटू फाइव इंटू तीन सौ पचहत्तर करते हैं, इसको 25 से डिवाइड करते हैं तो हमें आएगा 60, हमें मिलेगा क्या, 60 M M is the answer, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर 60 एम एम आया था उन लोगों ने सही करा है। ओके, तो इस तरह से करते रहिए आप लोग प्रैक्टिस अपने किताब से। मैकेनिक्स बुक में बहुत सारे इस तरह के क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, एक्सरसाइज में भी मिल जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन आप लोग खुद से ट्राई कीजिए। एंड नेक्स्ट क्लास जो कि हम लोग कल ही देखेंगे उसमें हम लोग डिफरेंशियल व्हील एंड एक्सेल को डिस्कस करेंगे एंड एक एक दिन एक एक मशीन को हम लोग डिस्कस करेंगे एंड इस तरह के बहुत सारे सवाल जो है हम लोग प्रैक्टिस करते जाएंगे। ओके, चलो तो दोस्तों क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अपना पढ़ाई बराबर रखना एंड अपना अपना जो तबीयत है उसको भी ख्याल रखना। Okay, thank you very much.